Hello friends, welcome to RMPSU। कैसे हैं आप सब? तो आज बहुत बड़ी खुशखबरी है, रिज़ल्ट आ गया है। बहुत सारे स्ट्रीम का, बहुत सारे कोर्सेज का रिज़ल्ट आउट हो गया है। आज हम इसी रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे कि किस किस कोर्स का रिज़ल्ट आ गया है और अगर आप रिज़ल्ट देखेंगे तो कैसे देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं RMPSU PSSU, ये हमने कर लिया टाइप। अब यहाँ पे आप यहीं पर ही जाएंगे फर्स्ट ही साइट पर, तो ये खुलकर आ जाएगा। आप इसमें थोड़ा सा नीचे जाइएगा और नीचे जाइएगा और नीचे जाइएगा और नीचे जाइएगा, और यहाँ पर ये वाला जो कॉलम है रिज़ल्ट वाला, ये वाला आपने क्या करना है, आपको इस रिज़ल्ट वाले कॉलम पे कर देना है क्लिक। ठीक है, तो ये हमने इस पे कर दिया है क्लिक। तो देखिए अब ये यहाँ पे ये रिज़ल्ट खुल करके आ गया है। ये आपको क्या करना है, आपको सिंपल ये वाला जो ऑप्शन है आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आ गया देखिए खुल के। अब यहाँ पे देखेंगे रिजल्ट जो आया है वो आया किस किस का है, तो देखिए LLB फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आ गया है, BA LLB first year का रिजल्ट आ गया है, bachelor of computer application second का यानी BCA सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है, BBA सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है, बीएससी होम साइंस का रिजल्ट आ गया है, बीएससी एग्रीकल्चर का सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है, BSc vocational biotechnology second semester का रिजल्ट आ गया है, बीएससी वोकेशनल कंप्यूटर एप्लीकेशन का रिजल्ट आ गया है, बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन यानी BPEd का रिजल्ट आ गया है एंड बीएड फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आ गया है। ठीक है, इसके बाद में बैचलर ऑफ आर्ट यानी बीए सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है, बीएससी सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है एंड बीकॉम सेकेंड ईयर का रिजल्ट आ गया है। तो ये इतने सारे रिजल्ट जो हैं ये अभी अभी ही आए हैं जल्दी में, जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये तीस को ही आए हैं, तीस अक्टूबर को ही आए हैं इतने सारे रिजल्ट। तो यहाँ पर अगर आप देखना चाहते हैं बीए बैचलर ऑफ साइंस या फिर बैचलर ऑफ कॉमर्स का, तो यहाँ पर वो कॉलेज भी शो हो जाएंगे इन पे क्लिक करके, जिन जिन कॉलेजेस का रिजल्ट आ गया है। इतनी चीज़ क्लियर हो गई है। अभी हम क्या करते हैं, अभी हम थोड़ा सा शिफ्ट होते हैं जो हमें अपना रिजल्ट चाहिए उस पे। जैसे और देखिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर ये जो एंटर रोल नंबर लिखा हुआ है, ये जो एंटर रोल नंबर लिखा हुआ है, आपको सिंपल बस यहाँ पर अपना रोल नंबर लिख देना है, जो भी आपका रोल नंबर है। तो यहाँ पर हम अपना रोल नंबर लिख देंगे।
जो तो यहाँ पे हमने अपना डाल दिया है रोल नंबर। रोल नंबर के बाद में आपको यहाँ पर एंटर कैप्चा जो है, यहाँ पर ये वाला जो है S J F Y E आपके में जो भी आएगा आपको सिंपल वो यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद में आपने कर देना है सबमिट। जैसे और देखिए ये मैंने यहाँ पर कैप्चा भी एंटर कर लिया है और ये कैप्चा भी एंटर करने के बाद में आपको सिंपल बस सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे अगर हम यहाँ पर अब सबमिट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए ये रिज़ल्ट हमारा खुल के आ गया है, सारे नंबर्स ऑलरेडी यहाँ पर हैं। तो आप ऐसे अपना रिज़ल्ट यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और जैसे ही आप प्रिंट को क्लिक करेंगे वहाँ पर पीडीएफ में आपका जो रिज़ल्ट है वो सेव भी हो जाएगा। चलिए thank you. ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो, थोड़ा सा भी लगा हो कि हाँ इन्फॉर्मेशन ठीक है इसमें, तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना, साथ में अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दो जल्दी से और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए जल्दी से। Thank you all of you.